Assalamualaikum students, open your page number 184 आज हम लोगों ने कौन सा चैप्टर करना है, चैप्टर नमबर 8 चैप्टर नमबर 8 में हमारे पास क्या है, Information Handling इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि हमारे पास अगर कोई भी डेटा है तो हम लोगों ने उसको किस तरह से अरेंज करके लिखना है उस डेटा को हम लोगों ने हैंडल किस तरह से करना है Now open your page number 185 Page number 185 के अंदर हम लोगों को सबसे पहले क्या दिया गया है Bar Graph Bar Graph और Bar Chart is a graphical representation of data using bar of different heights or length अब इसके अंदर Bar Graph को हम लोग Bar Chart भी बोलते हैं करते हैं data की अपने using different height or length of bars अब हमारे पास बार चार्ट में क्या है different length की height की हमारे पास जो bars है वो होती है Bar Graph can be drawn vertically और horizontally अब इन बार ग्राफ को हम लोग vertically भी और horizontally भी ड्रॉ कर सकते हैं अब हमारे पास एक example, example में क्या कह रहे हैं अब हमें example में क्या बता रहे हैं अब हमें अब हमें एक सर्वे किया है उसके अंदर हम लोगने class 4 के बच्चों से पूछा है कि उनको कौन कौन सा कलर पसंद है और ये बार ग्राफ किस फॉर्म में बना है वर्टिकल फॉर्म में अगर हमारे पास इस फॉर्म में ये बार्स बनी होती ही तो हम कहते हैं ये horizontal फॉर्म में है अगर अगर अब ये किस तरह हाइट की फॉर्म में हमारे पास तो अब हम क्या कहेंगी ये हमारे पास वर्टिकल बार ग्राफ है अब देखें हमारे पास total students कितने हैं 8 जिन में से 4 students ऐसे हैं जिनों ने कहा है कि हमें blue कलर पसंद है एलो में कितने students ने कहा है 5 students ने कहा है ग्रीन में कितने students ने कहा है अब कि लास में हम लोगों ने क्या किया एक standard बना लिया के total eight हमारे पास numbers है vertical side पे horizontal side पे हम लोगों ने क्या लिखने है colors name लिखने है उसी तरह से जितने children's ने हम लोगों को कहा है कि blue color पसंद है आप लोगों ने वहाँ पर डॉट लगाना है और एक बार बना देनी है yellow जितने students को पसंद है आपने वहाँ पर डॉट लगाना है और एक बार बना देनी है इसी तरह से नीचे आप लोगों को question दिये गए है how many children's like red color अब red color है red color कितने student को पसंद है इसी तरह से आप यहाँ पर जाए तो यहाँ क्या आता है six तो यहाँ पर answer में क्या आजाएगा हमारे पास six इसी तरह से which color is least light least light का मतलब होता सबसे कम कौन से color को पसंद किया गया है आप लोगों ने इस बार में बार्स में से देख कर यहाँ पर write करना है how many children's like green colored green color कितने बच्चों ने पसंद किया वो आप लोगों ने यहाँ पर बताना है which color is the most light सबसे ज़्यादा color कौन सा पसंद किया गया है यानि जो color सबसे ज़्यादा बच्चों ने पसंद किया होगा वो यहाँ पर आएगा how many children's are there in total अब total हमारे पास कितने children's है अब यह देखे total निकालने के लिए क्या है blue को कितने children's ने पसंद किया 4, yellow को 5, green को 7, pink को 3, red को 6, orange को 2 अब आपने क्या करना है 4, 5, 7, 3, 6, 2 को add करकर यहाँ पर अपना answer write करना है